कहते हैं कि नाशा ही शीर्षोद्वारम, कि जो आपकी नासिका है ये आपके सर तक पहुंचने का एक मार्ग है, यानी कि नासिका में औषधियों का प्रयोग किया जाता है तो मस्तिष्क पर उसका प्रभाव होता है। पैरों के तलवों में तेल का प्रयोग किया जाता है तो अच्छी नींद आती है। योगी हस्त मुद्राओं का प्रयोग करके अपने मन को शांत कर लिया करते। इससे समझें आप कि आपका शरीर आंतरिक तल पर एक दूसरे से संबंधित है। एक स्थान पर आप किसी औषधि का प्रयोग करते हैं तो उसका प्रभाव दूसरे स्थान पर पड़ता है। इसी सिद्धांत के आधार पर हम आज के विषय को समझने वाले हैं और आज का हमारा विषय है nabhi pooran. nabhi pooran यानी कि नाभि में तेल का प्रयोग करना। नाभि में तेल का प्रयोग करते हैं तो किस प्रकार से आपका पूरा शरीर और विभिन्न संस्थान उससे प्रभावित होते हैं, क्या-क्या लाभ होते हैं, किन लोगों को लाभ होते हैं, कैसे प्रयोग करना है, कौन सा तेल प्रयोग करना है, इन सभी विषयों को हम समझेंगे, एकाग्रतापूर्वक देखें। सबसे पहले समझते हैं कि ये किस प्रकार कार्य करता है। तो जो आपकी नाभि है, योगिक सिद्धांत के आधार पर इसको बहत्तर हजार नाड़ियों का केंद्र बताया गया है, यानी कि ये एक ऐसा केंद्र है जो सबसे अधिक नाड़ियों से जुड़ा हुआ है। तो ये जो नाभि है आपके पूरे शरीर से संबंधित है। तो जब आप नाभि में तेल का प्रयोग करते हैं तो उससे पूरे शरीर की जो नाड़ियां हैं वो स्पंदित होती हैं और पूरे शरीर में ठीक प्रकार से ऊर्जा का संचार होता है, आप ऊर्जावान अनुभव करते हैं। और भी जो लाभ होते हैं उन्हें आप इस प्रकार समझें। सबसे पहला लाभ होता है नाभि में तेल का प्रयोग करेंगे तो जठराग्नि बढ़ती है। जठराग्नि एक अग्नि होती है जो कि आपके पाचन में कार्य करती है। जब आपकी जठराग्नि मंद हो जाती है तो आप जो भोजन करते हैं उसका पाचन ठीक प्रकार से नहीं हो पाता है, शरीर में वो लगता नहीं है, भूख कम हो जाती है, भोजन सड़ना शुरू हो जाता है पेट में। तो nabhi pooran से जो ये जठराग्नि है ये बढ़नी शुरू हो जाती है और भोजन आपके शरीर का हिस्सा ठीक प्रकार से बनता है। जब भोजन ठीक प्रकार से पचता है तो उससे जो पाचक रस है वो ठीक प्रकार से निकलते हैं और आपके शरीर में पोषक तत्वों की आपूर्ति होती है, जिससे कि शरीर के विभिन्न संस्थानों पर, पूरे शरीर पर उसका प्रभाव होता है। दूसरा प्रभाव आप समझें कि जो नाभि में तेल का प्रयोग करेंगे इससे अपान वायु संतुलित होती है। अपान वायु आपकी नाभि से नीचे के क्षेत्र में कार्य करने वाली वायु होती है। नाभि के नीचे यानी कि जो आपका पेल्विक रीजन है वहां पर वो कार्य करने वाली वायु है। और ये जो वायु है ये मलों के निष्कासन से संबंधित है, यानी कि आपके शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने के लिए ये कार्य करती है। तो जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन होता है, ठीक प्रकार से मल क्रिया यानी कि मलों का निष्कासन नहीं हो पाता है, उनके लिए बहुत उपयोगी है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम से संबंधित जिनको समस्याएं रहती हैं उनके लिए ये उपयोगी है। मेंस्ट्रुअल साइकिल में जो महिलाओं को अत्यधिक वेदना होती है, दर्द होता है, क्रैम्प होते हैं, कोई ऐसी समस्या रहती है, उसमें भी ये उपयोगी है। और मूत्र विकार, यूरिन से संबंधित कोई समस्याएं अगर किसी व्यक्ति को रहती हैं, उनमें भी उपयोगी है। तो ये अपान वायु को संतुलित करते हैं और इससे विभिन्न प्रकार के फायदे मिलते हैं। साथ ही साथ नाभि पूरण से आपकी त्वचा अच्छी रहती है। आपने सुना भी होगा कि आपके अगर होठ फटते हैं तो आप नाभि में तेल का प्रयोग करें, होठ नहीं फटेंगे, यानी कि जो स्किन की ड्राइनेस है वो समाप्त हो जाएगी। और केवल होठ फटने की बात नहीं है, अगर आपकी चेहरे की त्वचा बेजान हो गई है, झुर्रियां पड़नी शुरू हो गई हैं, स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई आपको लगने लगी है, तो नाभि पूरण करेंगे तो स्किन की जो ये समस्या है ये समाप्त होनी शुरू हो जाएगी। चेहरे का जो है एक सौंदर्य भी बढ़ेगा और आपकी त्वचा के स्वास्थ्य के लिए भी ये उपयोगी रहेगा। तो नाभि पूरण से जो त्वचा है वो अच्छी रहेगी आपकी, बहुत अच्छे इससे लाभ मिलेंगे। आगे बढ़ते हुए समझें कि मानसिक प्रभाव क्या होते हैं। हमारे योगिक सिद्धांतों में कहा गया है कि जो हमारी नाड़ियां हैं, ऊर्जा पथ है, प्रमुख नाड़ियां इड़ा पिंगला सुषुम्ना के सिद्धांत तो बड़े विस्तृत हैं, उसके विषय में बात नहीं करेंगे, लेकिन जो हम कहते हैं कि दूसरी जो नाड़ियां बहत्तर हजार नाड़ियां जो हैं, जब ये रुक जाती हैं, अवरुद्ध हो जाती हैं, तो इनमें प्राण का संचार ठीक से नहीं हो पाता। और जब प्राण का संचार ठीक से नहीं होता है तो आपको लेजी सा फील होगा, आपको आलस्य आएगा, ऊर्जा की कमी अनुभव होगी और आपके मस्तिष्क पर उसका प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि ये जो नाड़ियां हैं ये सीधे तौर पर दिमाग से संबंधित हैं। और जब आप नाभि पूरण का अभ्यास करते हैं तो ये नाड़ियां स्पंदित होती हैं, इनमें प्राण का प्रवाह ठीक से होता है और इसका प्रभाव आपके मस्तिष्क पर भी पड़ता है, ऐसा आप स्पष्ट रूप से समझें। तो अगर किसी व्यक्ति को चिंता, तनाव, एंजाइटी, डिप्रेशन जैसी स्थितियां रहती हैं, वो नाभि पूरण का अभ्यास करते हैं तो उन्हें भी इससे अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। अब आप समझें कि ये किन लोगों के लिए उपयोगी रहेगा अभ्यास विशेष रूप से। तो जिन लोगों की प्रकृति वात है या फिर पित्त प्रकृति है, उन लोगों के लिए ये बहुत ही उपयोगी अभ्यास रहने वाला है। वात प्रकृति का आप अर्थ समझें कि जिनको ब्लोटिंग बहुत ज्यादा होती है, स्किन ड्राई रहती है, आंखें कमजोर होनी शुरू हो गई हैं, जोड़ों में दर्द जिनके रहता है और बाल जिनके झड़ने शुरू हो गए हैं, ऐसी स्थितियां अगर शरीर पर दिखाई देती हैं तो समझें कि वात प्रकृति है। जिनकी प्रकृति पित्त है वो समझें कि एसिड बहुत ज्यादा बनता है, अगर वो थोड़ी भी मिर्च मसाले वाली चीजें ग्रहण करते हैं तो उससे भी बहुत ज्यादा उनको दिक्कत होती है, समस्या होती है, बाल उनके सफेद होने शुरू हो जाएंगे, आंखों की कमजोरी भी होगी और उनको पाचन से संबंधित अल्सर जैसे विकार भी काफी घेरते हैं। तो अगर ऐसी स्थितियां हैं, एसिड बढ़ा हुआ है, तो पित्त प्रकृति आपकी है, उस स्थिति में भी जो नाभि पूरण का अभ्यास है ये बहुत उपयोगी रहेगा, क्योंकि ये स्पष्ट रूप से कहा जाता है कि वात और पित्त प्रकृति में आप घी का तेल का प्रयोग करते हैं, चाहे वो शरीर पर लगाने के रूप में हो, अभ्यंग करने के रूप में हो, नाभि पूरण करने के रूप में हो, या फिर आपकी डाइट में आप तेल को, घी को ऐड करते हैं, तो वात की स्थिति में और पित्त की स्थिति में आपको अच्छे लाभ देखने को मिलते हैं। जिन लोगों की प्रकृति कफ है, यानी कि शरीर में म्यूकस बहुत अधिक बनता है, शरीर भारी है, आलस्य बहुत अधिक आता है, ऐसे लोगों को ये बहुत ज्यादा लाभ नहीं देगा। लाभ हो सकते हैं लेकिन विशेष तेल का प्रयोग करने पर। कौन से तेल का प्रयोग करना है आगे समझते हैं। तो आप आगे बढ़ते हुए ये समझें कि किस समय पर अभ्यास करना है। तो आपको जो अभ्यास करना है वो सुबह के समय ही सर्वश्रेष्ठ रहेगा। आपको शौच आदि से निवृत्त होने के बाद, फ्रेश होने के बाद भूमि पर लेट करके ये अभ्यास करना है खाली पेट प्रातःकाल, तो ये सबसे अच्छा समय है। चिकित्सक के परामर्श के अनुसार कई बार दिन में भी अभ्यास कराया जाता है, लेकिन विशेष परिस्थितियों में अच्छा समय जो रहेगा वो आपका सुबह का समय रहेगा। खाली पेट आप ये अभ्यास कर सकते हैं। किस तेल का प्रयोग करना है, तो कफ प्रकृति जिनकी है, जैसे हमने अभी कहा, अगर वो किसी भी तेल का यूं ही प्रयोग कर लेंगे तो ठीक नहीं, उनको केवल सरसों के तेल का प्रयोग करना है, ये विधान किया गया है। जैसे हमने बताया, अगर वैसे लक्षण दिखाई देते हैं और आपकी प्रकृति वात है तो आपको तिल के तेल का प्रयोग करना है और बादाम के तेल का प्रयोग करना है। ये दो तेल आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। अगर आपकी प्रकृति पित्त है तो आपको नारियल के तेल का प्रयोग करना है और देसी गाय के घी का प्रयोग करना है। देसी घी का प्रयोग करते हैं तो ये भी बहुत अच्छा आपके लिए रहने वाला है। इससे आगे बढ़ते हुए ये समझें कि जो आप तेल प्रयोग करेंगे वो यूं ही ठंडा नहीं प्रयोग करना है, हल्का सा उसके टेम्परेचर को बढ़ाना होता है, लेकिन उसको सीधा गर्म नहीं करना होता। आप चाहे नासिका में तेल का प्रयोग कर रहे हैं, चाहे अभ्यंग के लिए तेल का प्रयोग कर रहे हैं, अगर गर्म कर रहे हैं तो उसको गर्म करने के लिए अच्छा है कि आप पानी को गर्म करें। पानी को गर्म करके एक कांच की शीशी में उस तेल को रखें या फिर घी को रखें और उसको उस पानी में डाल दें। थोड़ी देर शीशी पानी में रहेगी तो अगर घी है तो तरल हो जाएगा और उसका तापमान ठीक प्रकार से संतुलित हो जाएगा। उसके बाद आप उसका प्रयोग करते हैं तो ये अच्छा है, सीधा गर्म नहीं करना है, ये आपको समझना है। अब समझते हैं कि किस प्रकार से आपको इस अभ्यास को करना है। तो आपको मैट बिछा करके या फिर दरी कंबल आदि बिछा करके भूमि पर लेट जाना है। शवासन में सीधा लेट करके आपको नाभि में तेल को भर लेना है और 10 मिनट तक वैसे ही छोड़ देना है। 10 मिनट के बाद अपनी उंगली से नाभि के अंदर ही इस प्रकार से एक जो है अभ्यंग करना शुरू करना है। तो इस प्रकार से जब आप घुमाएंगे थोड़ी देर तक, लगभग 3-4 मिनट तक नाभि के अंदर, और उसके बाद नाभि के बाहर, बाहर वाले क्षेत्र पर इस प्रकार से, यानी कि पहले नजदीक और फिर थोड़ी दूर, फिर थोड़ी दूर, फिर थोड़ी दूर, इस प्रकार से, और पूरा नाभि के आसपास के एरिया पर आप पूरा इस प्रकार से अभ्यंग करते हैं, मालिश करते हैं। तो ये एक आपका तरीका रहने वाला है। इस प्रकार से 5 मिनट तक करने के बाद आपको पोंछ लेना है और उसके बाद आपको 10-15 मिनट के बाद आप स्नान कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको इसका प्रयोग करना है। अब समझ लें किन व्यक्तियों को अभ्यास नहीं करना है। जिन व्यक्तियों की पेट से संबंधित कोई सर्जरी हुई है वो ना करें। किसी को हर्निया की समस्या है या फिर हर्निया का ऑपरेशन हुआ है वो ना करें। किसी को अल्सर की गंभीर समस्या है वो व्यक्ति भी ना करें और प्रेगनेंसी के टाइम पर नाभि पूरण का अभ्यास ना करें। बाकी स्थितियों में अभ्यास सुरक्षित है, सरल है, सहज है, घर पर आप खुद से कर सकते हैं और इससे ये जो विशेष लाभ मिलते हैं वो प्राप्त किए जा सकते हैं। तो अपेक्षा है आपको आज का ये विषय ठीक प्रकार से समझ में आ गया होगा। अगर कोई प्रश्न होते हैं तो कमेंट के माध्यम से रख सकते हैं, भविष्य में उन पर भी मार्गदर्शन किया जाएगा। अगर योग में आप रुचि रखते हैं और योग को विस्तृत रूप से समझना चाहते हैं तो Yogi Varunanand app पर आप हठ योग कोर्स से जुड़ सकते हैं। वहां पर विस्तार पूर्वक अनेक योगिक विषयों को समझाया गया है। भविष्य में अन्य महत्वपूर्ण विषयों पर मार्गदर्शन होता रहेगा। सभी के लिए प्रार्थनाएं, सभी के लिए मंगल कामना। आज के लिए इतना ही। ओम नमः शिवाय।